नमस्कार दोस्तों, वैक्सीनेशन प्रोसेस को लेकर काफी समय से चर्चा हो रही है कि किस प्रकार से इसको और ज्यादा बढ़ाया जाए, कैपेसिटी इंक्रीज की जाए, प्रोडक्शन इंक्रीज किया जाए। इसी के तहत एक इंपॉर्टेंट खबर सामने आई है, जो sputnik v vaccine है रशिया का, इसको अब serum institute के द्वारा भी मैन्युफैक्चर किया जाएगा। जी हाँ, serum institute वही है, आपको पता होगा पुणे के अंदर, जो कि कोविशील्ड को प्रोड्यूस कर रहा है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, DCGI grants Serum Institute permission to manufacture Sputnik V covid vaccine in India. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, किस प्रकार से परमिशन दिया गया और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ये जो sputnik v है वो काम कैसे करता है, कॉस्ट क्या है, हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली हुआ क्या है, जो डीसीजीआई है, that is drug controller general of India, इसके पास यहां पर आह्वान किया गया था, परमिशन मांगी गई थी serum institute of India के द्वारा कि वो भी यहां पर sputnik v vaccine produce करना चाहता है। तो इसके लिए यहां पर इजाजत लेनी होती है, जिसको लेकर drug controller general of India no, India ने फाइनली इजाजत दे दी है। अब देखिएगा, इसका परमिशन देने का मतलब ये नहीं कि तुरंत अभी प्रोडक्शन स्टार्ट ही हो जाएगा। परमिशन देने का मतलब है कि इसको लेकर जो भी एग्जामिनेशन करना है, टेस्ट करना है, एनालिसिस करना है, हर एक चीज अब serum institute कर पाएगा और उसके जस्ट बाद जो, जो भी प्रोडक्शन है वो जल्दी से स्टार्ट हो सकेगा। यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि serum institute ने कोलैबोरेशन किसके साथ किया है, तो जाहिर सी बात है sputnik v जिसने बनाया है रशिया की कंपनी, आपको पता होगा रशिया के द्वारा Gamaleya research institute of epidemiology and microbiology, ये मॉस्को के अंदर आपको मिलेगा। इनके साथ कोलैबोरेशन किया गया है ताकि पुणे के अंदर ये जो हदपसर, अ, फैसिलिटी है serum institute का, वहां पर इसको मैन्युफैक्चर किया जा सके। और इसको लेकर थर्सडे को ही यहां पर यह एप्लीकेशन सबमिट किया गया था। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि पि-, क्योंकि अब क्या होता है कि जब भी अगर सपोज कोई वैक्सीन मैन्युफैक्चर करना है भारत के अंदर, इसके लिए आपको क्या करना होगा, जो स्ट्रेन है, मतलब कि जो वैक्सीन बनाने के लिए आपको स्ट्रेन चाहिए, सीड का लॉट चाहिए, सेल बैंक्स चाहिए, इन सबको आपको बाहर से मंगाना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको पहले परमिशन लेनी होती है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंदर। ये पर्टिकुलर कमेटी है जिसका नाम है review committee on genetic manipulation. तो पिछले महीने की बात है, अप्रैल के महीने में ही यहां पर serum institute ने इनसे परमिशन मांग लिया था, इनसे परमिशन के लिए अप्लाई किया था ताकि जो भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट होना है भारत के अंदर ये यहां पर स्टार्ट किया जा सके serum institute के द्वारा। तो फाइनली जाकर जब ये, ये, ये जब अप्रूवल दिया गया है डीसीजीआई के द्वारा, तो यहां पर कुछ कंडीशन सेट किए गए हैं, जैसे कि यहां पर कुछ पेपर्स वगैरह हैं, जो, जो भी एग्रीमेंट हुआ है serum institute और मॉस्को के साथ, जो भी एग्रीमेंट हुआ है उसका पेपर सबमिट करना होगा। सेम इसी को, ये जो आरसीजीएम मैंने आपको बताया ना, review committee on genetic manipulation, इसके अलावा जो सेल बैंक, वायरस स्टॉक, इससे रिलेटेड जो भी एग्रीमेंट है, इसके अलावा यहां पर जो परमिशन है रिसर्च एंड डेवलपमेंट स्टार्ट करने का, हर एक चीज बेसिकली क्या होगा कि पेपर सबमिट करना होगा। और उसके जस्ट बाद से आप कह सकते हो कि जो भी आपका एग्जामिनेशन टेस्ट वगैरह करना है वो serum institute कर लेगा, मोस्टली हो सकता है एक दो महीने के अंदर। और उसके बाद आप कह सकते हो कि ये जो प्रोडक्शन है serum institute स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि उनके पास वो फैसिलिटी है, वो प्लांट है। क्योंकि आपको याद होगा कुछ समय पहले serum institute के अंदर आग वगैरह लगी थी, कुछ खबर आई थी, रिमेंबर। तो वो लोग क्या कर रहे थे कि और एक्सपैंड कर रहे थे अपने फैसिलिटी को वहां पर बढ़ाने के लिए, ताकि और भी वैक्सीन जो है वो मैन्युफैक्चर की जा सकें। और ये वही कारण था कि वो लोग चाहते थे कि और भी कई सारे कंपनीज के जो वैक्सीन है वो यहां पर मैन्युफैक्चर किए जाएं। अभी के लिए अगर आप देखोगे तो स्पुतनिक जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग की जिम्मेदारी दी गई है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज को। ये लोग भारत के अंदर मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें बड़ी पैमाने पर मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो जाहिर सी बात है अगर serum institute इस, इसके साथ जुड़ता है तो इसकी कैपेसिटी कहीं कुछ काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। तो ये पूरा न्यूज था। लेकिन sputnik v है क्या एग्जैक्टली, इसके बारे में समझ लेते हैं। मैंने आपको पहले ही बता दिया मॉस्को के अंदर ये जो गैमलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट है इनके द्वारा इसको बनाया गया था और ये भी दो डोजेज में दिया जाएगा। और अब मैं आपको बता दूं कि जिस प्रकार से कोविशील्ड वर्क करता है ना, कोविशील्ड जो serum institute के द्वारा बनाया जा रहा है इस समय, सेम उसी प्रकार से ये जो sputnik v है वही काम करता है। बेसिकली क्या है, कोविशील्ड के अंदर जो एडेनो वायरस है, कॉमन कोल्ड एडेनो वायरस जो कि मिलता है चिंपैंजीज के अंदर, उसका प्रयोग किया गया है कोविशील्ड के अंदर। तब जब ये वैक्सीन जाता है कोविशील्ड हमारे शरीर में तो इसकी वजह से एंटीबॉडी जनरेट होते हैं। तो ये आप देख सकते हो इस तरह का एडेनो वायरस होता है और ये लेफ्ट में तो आपको पता ही है coronavirus है। तो यहां पर जो sputnik v है वो चिंपैंजीज वाले एडेनो वायरस को नहीं लेता है। ये बेसिकली क्या करता है कि जो ह्यूमंस के अंदर एडेनो वायरस पाए जाते हैं, दो डिफरेंट प्रकार के एडेनो वायरस, उसका प्रयोग करता है। तो बेसिक डिफरेंस कोविशील्ड और sputnik v में यही है कि यहां पर ह्यूमन के अंदर जो एडेनो वायरस पाया जाता है दो डिफरेंट प्रकार का, उसका इस्तेमाल करता है कोविशील्ड। और जाहिर सी बात है कि ये जो एडेनो वायरस है इसको वीक फॉर्म में, कमजोर फॉर्म में रखा जाता है ताकि ये ह्यूमंस के अंदर मल्टीप्लाई ना हो, और लेकिन उसके बावजूद भी जो एंटीबॉडीज है वो यहां पर जनरेट कर सके। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं, एडेनो वायरस को भी मॉडिफाई किया गया है। जो, जो sputnik v vaccine है जिन्होंने बनाया है इसको, इन्होंने एडेनो वायरस को भी थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है ताकि जब वैक्सीन हमारे शरीर के अंदर जाए तो वो कोड रिलीज करता है, वो एक कोड यहां पर रिलीज करता है जिसकी वजह से जो coronavirus का स्पाइक प्रोटीन है वो जनरेट हो जाता है। ये coronavirus के ऊपर आप स्पाइक प्रोटीन देख रहे हो, ये हमारे बॉडी के अंदर जनरेट हो जाता है तो हमारे बॉडी को लगता है coronavirus आ गया, लेकिन एक्चुअल में क्या है, ये तो जस्ट स्पाइक है और इसकी वजह से हमारी एंटीबॉडी जनरेट होने लगती है और जब एक्चुअल में वायरस आएगा तो हम इससे बच सकते हैं। लेकिन यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि sputnik v के अंदर आपको दो डिफरेंट प्रकार के वेक्टर्स मिलेंगे। जैसे कि अभी तो क्या है, कोविशील्ड आप लगाओ या फिर कोवैक्सीन लगाओ, जो दो डोजेज लगते हैं दोनों सेम डोजेज हैं, उन दोनों में कोई अंतर नहीं है। लेकिन sputnik v का जो डोज है दोनों अलग अलग डोज है। जी हां, जो अलग अलग डोज दिए जाएंगे वो आपको दो डिफरेंट प्रकार के वेक्टर से बनाए गए हैं। इसका मेन कारण यह बताया जाता है कि इससे जो आपकी इम्यूनिटी है वो लॉन्गर टर्म्स में बनी रहे, जो एंटीबॉडीज आपके शरीर में है वो लॉन्गर टर्म्स में बनी रहेगी। और यहां पर जो गैप है वो सिर्फ 21 दिन का होगा, ये भी ध्यान रखिएगा। sputnik v वाले में सिर्फ 21 दिन का ही गैप होगा दोनों डोजेस के बीच में। और इसके साथ अगर हम स्टोरेज की बात करें तो जो अगर वैक्सीन लिक्विड फॉर्म में है तब तो हमको एटलीस्ट उसको माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस के अंदर रखना पड़ेगा। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि जो कन्वेंशनल नॉर्मल रेफ्रिजरेटर होता है उसके अंदर रख सकें तो इसको पहले फ्रीज करना होगा, इसको जमा देना पड़ेगा, फ्रीज, फ्रीज के फॉर्म में रखना होगा, तब हम इसको 2 से 8 डिग्री सेल्सियस के अंदर रख सकते हैं। तो यहां पर अगर हमें भारत के अंदर इसका यूज करना है तो ये भी आपको ध्यान रखना है जो वैक्सीन यूज किया जा रहा है क्या वो स्टोरेज प्रॉपर किया गया है कि नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अदरवाइज हो सकता है कि वैक्सीन उतना अच्छे से असर ना करे बॉडी के अंदर। क्वेश्चन ये और आता है कि इसकी एफिकेसी कितनी है, तो मैं आपको बता दूं कि इसमें बताया गया कि अगर आप दोनों डोज ले लेते हो तो 91% एफिकेसी, मतलब 91% चांस है कि आप coronavirus से बच जाओगे अगर coronavirus अट-, आ, आ, आता है, आप उससे संपर्क में आते हो। और अगर सिर्फ सिंगल डोज लेते हैं तो यहां पर 79% एफिकेसी बताई जाती है, जो कि अगेन काफी अच्छी एफिकेसी है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये रशिया के द्वारा बताया गया है इसको लेकर, इन सारी चीजों को लेकर जो भी एफिकेसी मैं आपको बता रहा हूं। और रशिया ने यह भी कहा है कि 65 कंट्रीज से ज्यादा देशों, 65 से ज्यादा देशों के अंदर इसको ऑलरेडी अप्रूवल मिल चुका है। जहां तक इसके कॉस्ट की बात है तो मैं आपको बता दूं it is one of the costliest vaccine in the world आप कह सकते हो, वन ऑफ द, इसका जो हम इंपोर्ट करा रहे हैं, मतलब भारत के अंदर जो भी वैक्सीन अवेलेबल है तो उसमें जो हम इंपोर्ट करा रहे हैं तो 948 रुपीस कॉस्ट आ रहा है पर डोज का, और 5% आप जीएसटी लगा लो तो करीब 1000 रुपए के आसपास आएगा, मतलब दो डोज लगाने का कॉस्ट करीब 2000 के आसपास। और बाकी प्राइवेट हॉस्पिटल्स वगैरह जो भी प्रॉफिट वो कमाएंगे वो एक अलग की बात है। तो ये सबसे महंगा वैक्सीन है अभी के लिए भारत के अंदर, तो आप कह सकते हो। और यहां पर यह बताया गया है डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज के द्वारा कि आगे चलकर जैसे जैसे इसका भारत के अंदर प्रोडक्शन बढ़ेगा तब वैसे वैसे इसका प्राइस भी कम आ सकता है। लेकिन अब कब कम होगा प्राइस, कब नहीं होगा वो तो अब समय बताएगा। लेकिन यहां पर लास्ट में एक और क्वेश्चन आता है कि कि हम अपने भारत के अंदर जो वैक्सीनेशन प्रोसेस चल रहा है उसके अंदर कितना वैक्सीन का यूज करने वाले हैं, मतलब स्पुतनिक का कितना कंट्रीब्यूशन होने वाला है। अभी के लिए अगर आप देखोगे तो भारत के अंदर 1.5 लाख डोजेस ही आए हैं, कोई बहुत ज्यादा नहीं आए। 1.5 लाख क्या है भारत के पॉपुलेशन के लिए, 1.5 लाख इज नथिंग। तो 1.5 लाख डोजेस आए हैं। वैसे तो हमने एग्रीमेंट किया है यहां पर 250 मिलियन डोजेस का, एटलीस्ट भारत एक्सपेक्ट कर रहा है कि 250 मिलियन डोजेस, मतलब कि 12.5 करोड़ लोगों को फुल वैक्सीनेट किया जा सकता है, जो भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है भारत के द्वारा, जो हम रिसीव करेंगे नियर टर्म में। इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि भारत के अंदर ही कोशिश की जा रही है कि यहां पर जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज करके 850 मिलियन डोजेस किया जाए। 850 मिलियन का मतलब क्या हो गया, 85 करोड़ डोजेस एटलीस्ट हम चाहते हैं कि भारत के अंदर प्रोड्यूस हो। और ये कैसे हो सकेगा, सिर्फ डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी नहीं कर पाएगी, इसीलिए serum institute का काफी इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। और अभी तक पता नहीं है कि एग्जैक्टली कब तक इंपोर्ट होगा, क्या होगा, तो जरूरी है कि हम उसको लोकल में ही भारत के अंदर जल्द से जल्द इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर सकें। तो एक अच्छा कदम है। लेट्स सी कि कब चीजें हो पाती हैं, जो भी अपडेट होगा मैं आपको बता दूंगा इसके बारे में। जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। आपको बताना है कि जो वैक्सीनेशन है स्मॉल पॉक्स का जब पहली बार इस्तेमाल किया गया था तो उस समय किस एनिमल के माध्यम से हमने कौन सा मटेरियल, मतलब कौन से एनिमल का यूज किया था मटेरियल को आइसोलेट करने के लिए, मतलब जो भी हम डालते हैं ना वैक्सीन के अंदर जो भी चीजें यूज की जाती हैं, तो यहां पर जो मटेरियल यूज किया जाता है, आइसोलेट किया जाता है, उसमें से कौन से जानवर का इस्तेमाल किया गया था पहली बार जब स्मॉल पॉक्स के वैक्सीनेशन की शुरुआत की गई थी। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडिया पर जाना चाहते हैं तो यहां पर भी आ सकते हैं। अगर आपको इकोनॉमिक्स पढ़ना है, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड करिए, वेबसाइट विजिट करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.